हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल CLUSTERCARER में। आज की वीडियो में मैं आप सभी को दिल्ली की बेस्ट थ्री Universities बताऊंगा जो आपको डिस्टेंस मोड में अपनी जो डिग्री है वो ऑफर करती हैं, और जो भी स्टूडेंट जिनकी पढ़ाई किसी भी रीज़न की वजह से अधूरी रह गई थी वो इन Universities में एडमिशन लेकर अपनी पढ़ाई को कंप्लीट कर सकते हैं। साथ ही जो आपके डाउट्स हैं कि इसमें एडमिशन कैसे होगा वो भी बताऊंगा, कौन-कौन से Courses अवेलेबल हैं, फीस क्या होती है, Admission process क्या है, वो सभी तरीके की चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो दो कॉमन डाउट होते हैं कि Distance Learning के थ्रू किनको अपनी पढ़ाई कंप्लीट करनी चाहिए, क्या सभी डिस्टेंस मोड में एडमिशन ले सकते हैं या डिग्री कंप्लीट कर सकते हैं अपनी, या एक जो बहुत ही कॉमन डाउट होता है कि क्या Distance Learning की जो डिग्री होती है उसका हमारे करियर पे कोई नेगेटिव इंपैक्ट होता है। तो इस चीज़ के बारे में भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। बट उससे पहले मेक श्योर कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि आपका कोई भी क्वेरी अधूरी ना रहे, आप, आपके सभी डाउट्स का जवाब मिल जाए आपको। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन प्रेस करो ताकि हम इसी तरह से जुड़े रह सकें। सो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, Universities के बारे में जानने से पहले हम बात करेंगे जो आपकी क्वेरीज हैं उनके बारे में। सबसे पहली चीज कि किनको Distance Learning के थ्रू अपनी एजुकेशन कंप्लीट करनी चाहिए। सो जो भी स्टूडेंट किसी भी रीजन की वजह से, चाहे वो फाइनेंशियली वीक है या फिर किसी भी, जैसे कि लाइक, अ, जो रेगुलर कॉलेजेस हैं इनमें आपको एडमिशन लेने के लिए कट ऑफ क्लियर करनी पड़ती है या फिर एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है, तो अगर आप अनेबल हैं इनमें एडमिशन लेने के लिए इस रीज़न की वजह से भी, या फिर फाइनेंशियली मैंने आपको बताया, या फिर आपको अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए अर्निंग करनी पड़ रही है, तो उन सभी रीज़न की वजह से अगर आप रेगुलर कॉलेज नहीं जा पाए हो तो आप अपनी जो डिग्री है, अपनी एजुकेशन को कंप्लीट कर सकते हो डिस्टेंस मोड के थ्रू। तो ये हो गया आपका पहला डाउट। इसमें कोई भी, अ, गलत नहीं है, कोई गलत चीज़ नहीं है, आपको बिल्कुल भी ये डाउट लाने की ज़रूरत नहीं है मन में कि Distance Learning बेकार होती है या इससे नहीं पढ़ना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। आप इससे अपनी एजुकेशन अनडाउटली कंप्लीट कर सकते हो। सो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं कि क्या Distance Learning की जो डिग्री होती है उसका आपके करियर पे कोई नेगेटिव इंपैक्ट होता है। सो फ्रेंड्स, इसका आंसर है नो। काफ़ी सारी जो डिस्टेंस Universities हैं उन्होंने अपनी वेबसाइट पर भी मेंशन कर रखा है कि जो उनकी डिग्री है उसका कोई भी नेगेटिव इंपैक्ट आपके करियर पर नहीं होगा, किसी भी तरह के डिस्क्रिमिनेशन आपको फेस नहीं करना पड़ेगा आपको अपने करियर में। क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट के माइंड में आता है कि जो रेगुलर के बच्चे हैं उनकी डिग्री अलग होती है और जो Distance Learning वाले स्टूडेंट्स हैं उनकी डिग्री अलग होती है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, डिग्री दोनों की सेम होती है। जिन भी मैं Universities के नाम आपको बताऊंगा जो कि बेस्ट थ्री Universities हैं दिल्ली की, उनमें आपको डिग्री सेम ही मिलती है, कोई चेंजेस नहीं होते हैं डिस्टेंस और रेगुलर मोड की डिग्री में। बाकी कोई भी डिस्क्रिमिनेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा आपके फ्यूचर में। सो, अब हम बात करेंगे कि वो कौन सी Universities हैं जो कि दिल्ली की बेस्ट थ्री Universities की लिस्ट में है हमारी। सो, सबसे पहले नंबर वन पे जो है हमारे पास उसका नाम है ignou. आप सभी ने अपने मेंटोर सीनियर से सुना होगा, Indira Gandhi National Open University। इस यूनिवर्सिटी में आपको सिर्फ डिस्टेंस मोड के थ्रू ही की जो डिग्री है वो ऑफर करती है यूनिवर्सिटी। साथ ही ये दिल्ली की ही बेस्ट यूनिवर्सिटी नहीं है, ये पूरे ओवरऑल इंडिया की सेंट्रल यूनिवर्सिटी है। तो आप इंडिया में कहीं पे भी हैं, आप वहाँ से इस यूनिवर्सिटी के थ्रू अपनी एजुकेशन को कंप्लीट कर सकते हैं। इस यूनिवर्सिटी की एक खास बात भी मैं आपको बता दूं, ये यूनिवर्सिटी दिल्ली इंडिया की ही नहीं, एशिया की टॉप फिफ्थ यूनिवर्सिटी है ओपन लर्निंग मोड में। सबसे पहले बात करते हैं इसके Admission Process की। फ्रेंड्स, कुछ Courses यहाँ पे जो हैं अंडर ग्रेजुएट लेवल पे या फिर पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे, उनमें एडमिशन डायरेक्ट मोड में होता है, यानी कि मींस आपको कोई भी कट ऑफ या एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना पड़ता। और कुछ Courses ऐसे हैं जिनके लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है। तो जिन भी Courses में एंट्रेंस एग्जाम या कट ऑफ नहीं है वो मैक्सिममली पॉपुलर Courses हैं, जो कि जनरल जैसे B com, B S C, M com, M S C, इन टाइप के जितने भी Courses हैं इनमें आपका कोई एंट्रेंस एग्जाम, कोई कट ऑफ नहीं है। सो आप सीधा वेबसाइट पे जाकर एनरोल करके अपने जो आपके एरिया में कोई भी एक कॉलेज है जिससे आप as a study centre choose करोगे, चूज कर कर अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद उस कॉलेज की फर्स्ट ईयर की फ़ी पे करोगे। उसके बाद आपका एनुअली और सेमेस्टरली जो आपके एग्जाम होते हैं उसके बाद आपकी डिग्री कंप्लीट होती है। तो ये हो गया आपके एडमिशन मोड की बात। लेकिन इसमें आपके लिए एक बहुत अच्छी बात है इस यूनिवर्सिटी की कि ये आपको साल में दो बार एडमिशन ऑफर करती है। पहला जो इसका सेशन होता है वो होता है दिसंबर टू जैन वाला, जहां पे आप हर साल दिसंबर टू जैन में एडमिशन ले सकते हो, इनके फॉर्म्स आउट होते हैं। दूसरा जुलाई टू अगस्त वाला सेशन, उसमें भी आप एडमिशन ले सकते हो। तो साल में दो बार इनमें एडमिशन होते हैं, आप इजीली किसी भी सेशन में एडमिशन लेकर अपनी एजुकेशन को कंप्लीट कर सकते हो। फिर बात करते हैं Courses की। Courses यहाँ पे बहुत सारे हैं, बहुत सारी वेराइटीज़ हैं। लाइक मैं अगर आपको बताऊं तो अंडर ग्रेजुएट लेवल पे ही 31 Courses हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल पे भी बड़ी सी लिस्ट है, पीएचडी, एमफिल, तमाम तरह के Courses हैं। तो सभी Courses आपको मैक्सिममली यहाँ पे देखने को मिलते हैं और आप यहाँ से अपनी जो पढ़ाई है वो कंप्लीट कर सकते हो बहुत ही अच्छे तरीके से। हमारी लिस्ट में जो सेकंड नंबर की बेस्ट Distance University है उसका नाम है जामिया मिलिया इस्लामिया। जी हाँ, ये एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है और ये इंडिया की रैंकिंग वाइज टॉप 10 Universities में आती है एनआईआरएफ रैंकिंग के अकॉर्डिंग। बाकी ये यूनिवर्सिटी आपको दो मोड में एजुकेशन ऑफर करती है, जैसे कि आपको पहले ही पता है कि एक रेगुलर मोड जो कि बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, एक है आपका डिस्टेंस मोड जिसका नाम है centre distance for open learning. तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे Courses मिलते हैं, इसमें भी सेम है। कुछ Courses आपको डायरेक्टली एडमिशन बेस्ड होते हैं, कुछ आपके जो होते हैं वो एंट्रेंस बेस्ड होते हैं। बट जो Courses आपके डायरेक्ट बेस्ड होते हैं उनका Admission Process के बारे में बात करें तो उन Courses में आपका एडमिशन ये होता है कि जब भी वो आ, साल में एक बार निकलते हैं, जब जैसे कि एडमिशन होता है जुलाई में, तो आपको उनके फॉर्म को फिल करके अपना डिमांड ड्राफ्ट तैयार करके उनके सेंटर पर पोस्ट करना होता है कुरियर के थ्रू। तो ये जब आप कुरियर कर देते हो अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ अटैच करके, साथ ही अपनी फ़ी भी पे करनी होती है, जैसे कि जो आपकी रजिस्ट्रेशन फीस है 500, वो और साथ में आपकी जो कॉलेज फीस जाएगी फर्स्ट ईयर की उसके साथ वो दोनों अटैच करके आपको कुरियर करना होता है डिमांड ड्राफ्ट बनवा कर। और उसके बाद आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन होती है। डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होने के बाद आपको एडमिशन दे दिया जाता है। एडमिशन के बाद आप एज it is जैसा कि होता है, आपको सैटरडे संडे क्लासेस लेनी पड़ती हैं। सैटरडे संडे क्लास लेने के बाद आपका एग्जाम होता है, फिर आपकी जो डिग्री है वो कंप्लीट होती है। सो ये तो हो गया जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी के बारे में। इस यूनिवर्सिटी में आप अनडाउटली एडमिशन ले सकते हो क्योंकि ये यूनिवर्सिटी इंडिया की टॉप टेन यूनिवर्सिटीज़ में आती है एन एफ रैंकिंग के अकॉर्डिंग भी, यहाँ तक कि ये DELHI UNIVERSITY से भी टॉप पे है। तो आप अनडाउटली इसमें एडमिशन लो। बाकी आपका अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ। चलते हैं हमारी थर्ड लिस्ट पे, जो कि है थर्ड नंबर पे यूनिवर्सिटी, उसका नाम है school of open learning Delhi university. School of open learning एक DELHI UNIVERSITY की डिपार्टमेंट है जो कि आपको डिस्टेंस मोड में एजुकेशन ऑफर करती है। साथ ही यहाँ पे आपको लिमिटेड कोर्स मिलते हैं, क्योंकि जैसे कि हमने देखा ignou में या फिर यहाँ पे आपका जामिया में, इसमें आपको लिमिटेड कोर्स मिलते हैं। जैसे अगर हम अंडर ग्रेजुएट लेवल पर बात करें तो यहाँ पे आपको बी ए, बी कॉम और कुछ Courses मिलते हैं। लेकिन अगर हम पोस्ट ग्रेजुएशन Courses में बात करें तो वहाँ पे आपको दो स्ट्रीम में Courses मिलते हैं, लाइक एम कॉम और एम ए। लेकिन इनका जो Admission Process है वो टोटली डिफरेंट है। अगर आप अंडर ग्रेजुएट लेवल पर बात कर रहे हैं तो SOL में जो आपका यूजी लेवल के Courses हैं इनमें आपका एडमिशन डायरेक्ट होता है। वेबसाइट जैसे ही ओपन होती है, यूनिवर्सिटी जब एडमिशन शुरू करती है हर साल, अभी जैसे कि इस सितंबर के बाद शुरू होगा Admission Process, तो आपको वेबसाइट पे जाके रजिस्टर करना होता है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं और अपनी फर्स्ट ईयर की फीस पे करनी होती है। उसके बाद आपका एडमिशन कंफर्म हो जाता है। बट अगर हम in case post graduation Courses के बारे में बात करें तो उसमें आपको क्या करना होता है, एंट्रेंस एग्जाम देना होता है। क्योंकि जो DELHI UNIVERSITY है इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन Courses में दो तरीके से एडमिशन होता है, चाहे वो रेगुलर मोड हो चाहे डिस्टेंस, बट इनमें आपका 50% सीट रिजर्व रहती है। जो DU के खुद यूजी से, यूजी Courses से जो बच्चे आ रहे हैं 50% मेरिट बेस के लिए और 50% सीट्स जो होती हैं वो आपके एंट्रेंस बेस के लिए होती हैं। तो इन Courses में, पोस्ट ग्रेजुएशन Courses में आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होता है। उसके बाद अगर आपके मार्क्स अच्छे हैं तो आपको रेगुलर कॉलेज मिल जाता है, अगर नहीं है, थोड़े कम है, जो कट ऑफ जाती है उससे थोड़े कम है, तो आपको फिर SOL अलॉट कर दिया जाता है। सो SOL में भी Distance Learning जिसमें आपकी सैटरडे संडे क्लासेस होती हैं और आपको फिर पढ़ाई करने के बाद एग्जाम देना होता है। तो इस तरह से आपकी जो डिग्री है वो कंप्लीट होती है। ये दिल्ली की बेस्ट Distance Learning Universities हैं। इन यूनिवर्सिटी में आपको पढ़ने के बाद कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आपके जो करियर पे कोई भी किसी भी तरह का इंपैक्ट नहीं होगा, आप ब्राइटली चमकोगे। बस फर्क ये आता है डिस्टेंस और रेगुलर मोड में, आपको रेगुलर मोड में जो कॉलेजेस होते हैं उनकी फ़ी पे करनी होती है और वहाँ से आपको स्किल्स सीखने को मिलती हैं पढ़ाई के साथ साथ। बट डिस्टेंस मोड में आपको स्किल्स अगर आपके अंदर खुद में है या आप खुद से डेवलप कर सकते हो तो आपको डिग्री मिल जाएगी, आप एजुकेशन कंप्लीट कर सकते हो अपनी, जो भी काम कर रहे हो वो कंप्लीट करके, करने के साथ साथ अपनी एजुकेशन को भी कंप्लीट कर सकते हो। और अगर आप में स्किल है, कैलिबर है, तो आप उन रेगुलर स्टूडेंट से भी अलग चमकोगे। सो नो डाउट ये बेस्ट Universities हैं जिनमें आप एडमिशन ले सकते हो। आई होप आप सभी के लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को एक थम्सअप नहीं दिया है तो ज़रूर एक थम्सअप दें। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मैं इसी तरह की वीडियोस और लाता रहूं आप सभी के लिए। Thank you, God bless you all.